और अगर लीवर हमारा ठीक है तो सब कुछ ठीक है, अगर पेट हमारा ठीक रहेगा तो सब कुछ ठीक रहेगा टीम। अगर सुबह हमारा पेट कोई एक दिन क्लियर नहीं होता है तो पूरा दिन भर हमारा कैसा जाता है वो हमें पता होता है। और आज उसी प्रॉब्लम्स का समाधान जो है, उन्हीं सारे प्रॉब्लम्स का समाधान मैं आज आपके लिए लेके आया हूं एक प्रोडक्ट के रूप में जिसका नाम है लीवर हेल्थ जूस, जो 100% हर्बल इंग्रेडिएंट्स के साथ आपके लीवर की प्रॉपर देखभाल करने के लिए आपको ये प्रोडक्ट मदद करेगा। आपके लीवर को सही तरीके से काम करने में मदद करेगा। आपके लीवर के अंदर जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, एसिडिटी का प्रॉब्लम्स, डाइजेशन का प्रॉब्लम, सारे प्रॉब्लम्स को दूर करने में आपको ये प्रोडक्ट मदद करेगा, जिस प्रोडक्ट का नाम है लीवर हेल्थ जूस। चलिए टीम, इसके बारे में और भी डिटेल में जानकारी हम लोग प्राप्त करते हैं कि ये जो प्रोडक्ट है ये कितना ज्यादा बेनिफिशियल हमारे शरीर के लिए हो सकता है, इसका डोज हम लोग कैसे कैसे ले सकते हैं, तरह तरह के जो बेनिफिशियल चीजें हैं वो हम लोग आगे चल के बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर लीवर खराब होने की अगर सिस्टम अगर है हमारे शरीर के अंदर, अगर लीवर धीरे धीरे खराब हो रहा है तो इसका कारण बहुत कुछ हो सकता है टीम। इसका कारण तो एक हो सकता है कि जेनेटिक प्रॉब्लम हो सकता है, पुरते बीमारी जिसको हम लोग बोलते हैं, इसके कारण भी हमारा लीवर धीरे धीरे काम करना, उसका जो सिस्टम है वो धीरे धीरे कम हो सकता है। इसके साथ साथ बाहरी कोई भी वायरस जो हमारे शरीर के अंदर कोई भी बीमारी के रूप में अगर चला जाता है तो वही वायरस क्या करता है, हमारे लीवर को काम करने की जो क्षमता है उसको कम करने में बहुत ज्यादा मदद करता है। इसके साथ साथ अल्कोहल यूजेज, बहुत ज्यादा अल्कोहल इस्तेमाल करने की जो सिस्टम है उससे भी हमारा लीवर खराब हो सकता है। उसके साथ साथ ओबेसिटी या फिर मोटापे से ग्रस्त जो इंसान है या फिर मोटापा ऑलरेडी जिनके शरीर के अंदर आ चुका है, उनके लीवर भी आज बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचने वाला है अगर वो सब व्यक्ति अपने लीवर को थोड़ा सा भी टेक केयर नहीं करते हैं। अब ये जो प्रॉब्लम्स है, ये प्रॉब्लम्स तो हम लोग फेस करेंगे ही करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हमारे लीवर को प्रॉपरली टेक केयर भी करना पड़ेगा। और लीवर का जो सबसे पहला जो काम होता है टीम, हमारे कोई भी खाना जो हम लोग खाते हैं उस खाने को हजम करने में मदद करता है हमारा लीवर। उस खाने को, उस खाने में से जो भी न्यूट्रिशनल वैल्यू हमारे लीवर को पहुंचता है, लीवर क्या करता है, उस न्यूट्रिशनल वैल्यू को हमारे शरीर के तमाम हिस्सों में वो बांट देता है, उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। उसके साथ साथ जितने भी टॉक्सिन्स हमारे उस खाने से मिलता है, उस टॉक्सिन्स को हमारे किडनी के थ्रू बाहर निकालने का काम करता है हमारा लीवर। और यही लीवर का काम करना अगर धीरे धीरे कम हो गया तो इससे हमारा लीवर सिरोसिस हो सकता है, फैटी लीवर हो सकता है। और इसका अगर सही से हम लोग प्रॉपरली ट्रीटमेंट अगर नहीं करते हैं तो इससे हमारी जान भी जा सकती है, क्योंकि इन सारे कंडीशंस में मेडिकल टर्म्स में एक ही वर्ड यूज होता है जिसका नाम है लाइफ थ्रेटनिंग बीमारी। मतलब लीवर का अगर कोई भी प्रॉब्लम्स आपके शरीर के अंदर धीरे धीरे बड़ा हो रहा है और उसको अगर आप ट्रीटमेंट प्रॉपर तरीके से नहीं कर रहे हैं तो वही प्रॉब्लम आपका जान भी ले सकता है।
और यही होता है हमारा लीवर इलनेस, जो तमाम कारणों के कारण हम हमारे शरीर के अंदर होता है और हम लोग उसको जानते हुए भी उसको बहुत ज्यादा नेग्लेक्ट करते हैं, उसको बहुत ज्यादा डिनाई करते हैं, क्योंकि दवाई लेने का जो प्रॉपर्टीज है, दवाई लेने का जो एक सिस्टम हमारे शरीर के अंदर आज हमने रेडी किया है, उस दवाई के माध्यम से क्या हो रहा है, हम लोग चीजों को छुपा के रख रहे हैं, चीजों को दबा के रख रहे हैं। और यही दबाते दबाते ये चीजें कहाँ तक चला जाएगा इसका हमें कोई अंदाजा नहीं है, क्योंकि आगे चल के जो दिन आने वाला है वो काफी ज्यादा भयानक हो सकता है। अगर आप अपने लीवर को लेके थोड़ा सा भी कॉन्शियस नहीं होते हैं, थोड़ा सा भी आप अपने लीवर को अगर ध्यान नहीं देते हैं, तो ये बीमारी आपको कहाँ तक लेके जा सकती है इसका कोई अंदाजा हमें नहीं है, हम सबको नहीं है। इसी के साथ साथ अगर बात करते हैं हम लोग कुछ सिम्टम्स के बारे में, जिससे आपको महसूस हो, जिससे आपको लगे कि आपका लीवर जो है वो प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा है, तो उसके लिए कुछ सिम्टम्स के बारे में मैं आज आपको बता के जाऊंगा। अगर इन सारे सिम्टम्स में से कोई भी सिम्टम्स अगर आप फेस करते हैं तो उस टाइम से आपको अपने लीवर की देखभाल करना स्टार्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज आगे बहुत ही ज्यादा भयानक दिन हम लोग फेस करने वाले हैं। सबसे पहला जॉन्डिस, हम लोग जानते हैं पूरे शरीर में एक पीलापन हो जाना, एक येलोइश कलर हो जाना हमारे पूरे आंखों में या फिर पूरे बॉडी में अगर ऐसा सिम्टम्स आ जाता है तो इसका मतलब हम लोग जॉन्डिस समझते हैं। और यही जॉन्डिस क्या करता है, हमारे लीवर की काम करने की जो सिस्टम है उसको धीरे-धीरे कम कर देता है, क्योंकि लीवर के साइज को वो थोड़ा सा इंक्रीज कर देता है। लीवर का जो नॉर्मल साइज होता है उससे काफी ज्यादा बढ़ जाता है और इसी से क्या होता है, इसी से हमारे शरीर में एक पीलापन हम लोग महसूस करते हैं बाहरी तौर से, जिसको हम लोग जॉन्डिस बोलते हैं। और यही कारण होता है हमारे लीवर को नुकसान पहुंचाने के पीछे जॉन्डिस बहुत ज्यादा मदद करता है। इसके साथ साथ एब्डोमिनल कोई भी डिस्कम्फर्ट अगर हमको हो सकता है, पेट के नीचे वाले हिस्से में या फिर पेट के ऊपर वाले हिस्से में कोई भी अगर आपको डिस्कम्फर्ट सा महसूस हो, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, पेट बहुत सा फूला फूला सा लग रहा है, आपको पेट में बहुत ज्यादा भरा भरा सा महसूस हो रहा है, इसका भी कारण यह है कि आपका खाना सही से डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है। इसके लिए वो जो खाना है वो आपके पेट के अंदर ही घूमता रह रहा है, इसके लिए आपका पेट के अंदर जो है बहुत ज्यादा भारी भारी सा महसूस कर रहे हैं आप। इसके साथ साथ आप बैठे हैं, कोई भी कारण नहीं है, अचानक से आप देख रहे हैं कि आपका पैर के जो नीचे वाले हिस्से हैं वो धीरे धीरे सूजन होना स्टार्ट हो गया, स्वेलिंग होना स्टार्ट हो गया, तो इससे भी हम लोग ये जान सकते हैं कि इससे भी हमारा लीवर का जो काम करने की सिस्टम है वो भी धीरे धीरे कम होता जा रहा है। इसके साथ साथ स्किन इरिटेशन एक ऐसा समस्या जो हम लोग काफी ज्यादा फेस करते हैं लेकिन उसको बहुत ज्यादा नेग्लेक्ट करते हैं। दोपहर को आपने लंच किया, आधा घंटा चालीस मिनट के बाद अचानक से आप देखते हैं कि आपके हाथ में उंगलियों के अंदर छोटे छोटे घमौरियां जैसे आप लोग देखते रहते हैं। कुछ टाइम के बाद वो अपने आप चला जाता है, लेकिन वो आता जरूर है। और यही होता है स्किन इरिटेशन जो आपके लीवर के कम काम करने के कारण से आपके शरीर को ये फेस करना होता है।
इसके साथ साथ डार्क कलर का यूरिन, सरसों का तेल जैसे कलर आपका अगर यूरिन के अंदर आता है तो इससे भी आपको ये पता लगता है कि आपका लीवर का जो काम है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। उसके बाद अगर आपका यूरिन अगर बहुत ज्यादा डार्क कलर का हो गया तो हमारा जो स्टूल है वो भी बहुत हल्का कलर का हो जाएगा, बहुत ही लाइट कलर का हो जाएगा, सफेदपन आ जाएगा हमारे स्टूल के अंदर। इससे भी हम लोगों को ये पता लगता है कि हमारा जो लीवर की अंदर जो काम करने के सिस्टम है वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। साथ ही साथ एक एग्जॉशन महसूस होना, बहुत ही ज्यादा भारीपन लग रहा है कि कोई हमें दबा के रख रहा है, पीठ में जलन, गले में जलन, अपने चेस्ट में हम लोग जलन महसूस कर रहे हैं, उसके साथ साथ वॉमिटिंग जैसा महसूस हो रहा है, खाना हम लोग खा रहे हैं लंबा टाइम तक उस खाने को हजम हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, और ये अगर सिस्टम हम लोग डेली बेसिस में फेस कर रहे हैं तो टीम प्लीज एसिडिटी वाले दवाई को आप टाटा बाय बाय करिए, क्योंकि उससे आपका जो बीमारी है वो ठीक नहीं होने वाला है। कुछ ही टाइम के लिए वो आपको रिलीफ पहुंचा सकता है, अदरवाइज वो आपकी इस बीमारी को ठीक नहीं कर सकता है। अगर ये सिम्टम्स में से कोई भी सिम्टम्स आप फेस कर रहे हैं तो आपके लीवर की प्रॉपर टेक केयर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपकी आगे की जिंदगी जो है, अगर आप लोग हेल्दी रहना चाहते हैं, हेल्दी तरीके से अगर जीना चाहते हैं तो। और सिर्फ यही सिम्टम्स के साथ साथ हम लोग कुछ कॉजेस के बारे में भी बात करेंगे जो कारण होता है हमारे लीवर को फेलियर होने के लिए। जैसे बहुत तरीके का इंफेक्शन होता है, बहुत तरीके का बीमारी होता है जो हमारे शरीर के अंदर धीरे धीरे बड़ा होता है, और उसी इंफेक्शन के कारण भी क्या होता है, हमारे लीवर के अंदर भी उसका बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है। जैसे कोई बीमारी के कारण अगर कोई मेडिसिन के इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे डायबिटीज बीमारी, उसके लिए हम लोग जो मेडिसिन के इस्तेमाल कर रहे हैं उस मेडिसिन का जो साइड इफेक्ट है वो हमारे लीवर को पहुंच रहा है। ऐसे बहुत सारे दवाई ऐसा होता है, बहुत ज्यादा हाई डोज का एंटीबायोटिक्स होता है जो आपके शरीर के अंदर बीमारी को तो खत्म करता है, लेकिन उस बीमारी को खत्म करते करते आपके बाकी सारे ऑर्गन को भी वो बहुत नुकसान पहुंचाता है। और यही इंफेक्शन एक सबसे पहला कारण होता है जो आपके लीवर को फेलियर कर देता है। उसके साथ साथ वीक इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोध करने की क्षमता जो है उसमें बहुत ज्यादा कमती, उसमें भी हमारा लीवर बहुत ज्यादा क्षतिग्रस्त हो सकता है। जेनेटिक प्रॉब्लम ऑलरेडी मैंने बात किया, जो पुरते बीमारी होती है इससे भी हमारा लीवर नुकसान पहुंच सकता है। कैंसर के कारण या फिर कैंसर के कारण होने वाले जितने भी रेडियोथेरेपी, केमोथेरेपी का लोग इस्तेमाल करते हैं उस बीमारी को ठीक करने के लिए, उस सारे थेरेपी के लिए हमारे लीवर को भी एक साइड इफेक्ट पहुंचता है। उसके साथ साथ अनहेल्दी ईटिंग हैबिट, जो हम लोग आज के डेट में बहुत ज्यादा एडिक्टेड हो चुके हैं बाहरी खाने के ऊपर। कोई भी मीटिंग में हम लोग जा रहे हैं या फिर कोई भी मीटिंग में हम लोग थोड़ा सा टाइम के लिए ब्रेक मिला है पांच से दस मिनट के लिए, बहुत ज्यादा भूख लगा है, लेकिन उस भूख को मिटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दो समोसा एक कप चाय से हम लोग अपना भूख मिटा लेते हैं।
यही होता है अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स। घर का चावल, दाल, सब्जी हमें अच्छा नहीं लगता है, जो थोड़ा सा भी पोषण हमें पहुंचाता है हमारे शरीर के अंदर, लेकिन हमें पसंद क्या होता है, बाहर का बिरयानी बहुत पसंद है, जिसके अंदर एक परसेंट भी पोषक तत्व नहीं मिलता है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ तेल, घी, मसाला, डालडा ये सब कुछ मिलता है। और इसी तरीके का खाने में हम लोग बहुत ज्यादा एडिक्टेड हो चुके हैं। और आ, सिर्फ आज के जनरेशन नहीं, अगले आने वाले कई ज्यादा जनरेशन हम लोग ऐसे देखने वाले हैं जो घर के खाने वो लोग नहीं खाएंगे, सिर्फ बाहर के खाने के ऊपर ही वो अपने पूरे दिन का गुजारा करेंगे। और यही अनहेल्दी हैबिट जो होता है, ये हमारे लीवर को खराब करने में बहुत ज्यादा मदद करता है। और यही कॉजेस के साथ साथ अगर हम लोग बात करते हैं कुछ रिस्क फैक्टर्स के बारे में, अगर लीवर हमारा हमारा अगर खराब हो जाता है तो इससे कुछ रिस्क फैक्टर्स भी होता है, जैसे ज्यादा से ज्यादा अल्कोहल कंजम्पशन, ये भी एक रिस्क फैक्टर्स होता है आपके लीवर को फेलियर करने के लिए। उसके साथ साथ ओवरवेट के कारण भी हमारा लीवर फेलियर हो सकता है। डायबिटीज टाइप टू में भी हमारा लीवर फेलियर हो सकता है। बॉडी पियर्सिंग या फिर टैटू करने, हम अपने आप को और भी ज्यादा सुंदर दिखाने के लिए हम लोग जो टैटूज करते हैं, उस टैटू के अंदर जो केमिकल का इस्तेमाल किया जाता है, जो कलर का इस्तेमाल किया जाता है, वो कलर क्या होता है, हमारे खून के माध्यम से हमारे लीवर तक पहुंचता है और लीवर को हमारा बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। उसके साथ साथ 1992 के पहले, सन 1992 से पहले जितने भी लोगों का ब्लड ट्रांसफ्यूजन हुआ है, उन सब लोगों के अंदर भी लीवर खराब होने के चांसेस बहुत ज्यादा दिखाई दे रहा है, क्योंकि उस टाइम पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत अच्छी तरीके से नहीं किया जाता था। उन सारे लोगों के अंदर भी बहुत ज्यादा लीवर का प्रॉब्लम धीरे धीरे लोग फेस कर रहे हैं। उसके साथ साथ फिजिकल इंटीमेसी करने के लिए कोई भी प्रोटेक्शन ना लेना, ये भी हमारे लीवर फेलियर कर सकता है। उसके साथ साथ कोई भी केमिकल या फिर पॉइजन जो हम लोग खाने के माध्यम से ले रहे हैं, उससे भी हमारा लीवर नुकसान पहुंच सकता है। उसके साथ साथ हमारे फैमिली में अगर किसी का भी ऐसा कोई रिकॉर्ड है तो इस रिकॉर्ड के कारण भी हमारे आगे आने वाले जितने भी बच्चे हैं उनके अंदर भी लीवर डैमेज होने का चांसेस बहुत ज्यादा हो सकता है। और यही है रिस्क फैक्टर्स जो हमें बहुत ज्यादा से ज्यादा ध्यान में रखना पड़ेगा। और यही चीजें ध्यान में रखते हुए, यही चीजें हम लोगों को और भी बेहतरीन तरीके से अपने लीवर को काम कराने के लिए आपके पास एक ऐसा प्रोडक्ट आ चुका है जिसका नाम है लीवर हेल्थ जूस, जो आपके लीवर को एक एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज प्रदान करता है, एंटी वायरल इफेक्ट इसके अंदर है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज इसके अंदर है। उसके साथ साथ वेरियस जो इंफेक्शंस होता है उससे आपके लीवर को बचा के रखने का जो काम करता है वो हमारा लीवर हेल्थ जूस करता है। आगे चल के हम लोग इसके जो बेनिफिट्स है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलता है? इसके अंदर आपको एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज मिलता है, एंटी वायरल प्रॉपर्टीज मिलता है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज मिलता है। उसके साथ साथ प्रिवेंशन करने के लिए अगर कोई प्रोडक्ट आपके लीवर को अगर मदद कर सकता है तो वो है हमारा लीवर हेल्थ जूस।
सारे के सारे हर्बल इंग्रेडिएंट, जितने भी हर्बल इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल इस प्रोडक्ट को प्रिपेयर करने के लिए रेडी किया गया है, वो सारा हर्बल इंग्रेडिएंट्स जो है वो आपके सिर्फ और सिर्फ लीवर की प्रॉपर देखभाल करने के लिए उसका इस्तेमाल किया गया है। और अगर बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में, तो इसके अंदर आपको एलोवेरा मिलता है, भूमि आंवला, भृंगराज, पुनर्नवा, गोखरू, मूली, मामजीवा, गिलोय, मकोई, झाऊ, नीम, अजमोड़ा, जीरा, सौंफ, मुलेठी, तुलसी, नगर मोटा, शतावरी और कुटकी जैसे बहुत ही ज्यादा हर्बल इंग्रेडिएंट्स आपको इस प्रोडक्ट के अंदर मिलेगा, जो आपके लीवर को प्रोटेक्शन करेगा, आपके लीवर के अंदर एक प्रोटेक्टिव एलिमेंट जैसे बाहर खड़ा रहे कि आपके लीवर को प्रोटेक्ट करने में मदद करेगा, आपके लीवर के काम करने में मदद करेगा, आपके लीवर को कोई भी बीमारी से बचा के रहने में मदद करेगा हमारा ये प्रोडक्ट जिसका नाम है लीवर हेल्थ जूस। इसके साथ साथ अगर बात करते हैं हम लोग इसके बेनिफिट्स के बारे में, तो टीम ये प्रोडक्ट का इस्तेमाल अगर हम लोग डेली बेसिस में अपने लाइफ में स्टार्ट करते हैं तो ये हेपेटाइटिस, जॉन्डिस और अदर लीवर डिजीज से हमें बचा के रखता है। उसके साथ साथ डाइजेशन को लेके किसी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम है, जितने भी लोग मुट्ठी भर भर के रैंटेक का इस्तेमाल करते हैं, उनको आप एक महीने के लिए रैंटेक इस्तेमाल करने के लिए उनको बताइए कि अभी एक महीना आप रैंटेक इस्तेमाल मत कीजिए, सिर्फ हमारा ये लीवर हेल्थ जूस का इस्तेमाल करिए। और एक महीना इस्तेमाल करने के बाद रैंटेक की तरफ आपको देखना भी नहीं पड़ेगा, इतना ज्यादा प्रॉपर्टीज आपको इस प्रोडक्ट के अंदर मिल जाएगा। इसके साथ साथ कॉन्स्टिपेशन, गैस्ट्रिक का कोई समस्या, एसिडिटी का कोई समस्या, सबसे आपको बचा के रखता है, सबसे आपको धीरे धीरे ठीक करने में मदद करता है हमारा ये प्रोडक्ट। उसके साथ साथ हमारे लीवर के अंदर पानी का जो एक मात्रा होना चाहिए उसको भी बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करता है हमारा लीवर हेल्थ जूस। इसके अंदर आपको antiviral, antibacterial, anti inflammatory, antioxidant, anti ageing और उसके साथ साथ एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज आपको मिलेगा, जो आपके लीवर को पूरे तरीके का अगर देखभाल कोई प्रोडक्ट कर सकता है तो वो है हमारा लीवर हेल्थ जूस, जिसके अंदर इतने ज्यादा प्रॉपर्टीज आपको मिलता है। आपके इम्यून पावर को ये बिल्डअप करता है, न्यूरो प्रोटेक्टिव प्रॉपर्टीज इसके अंदर आपको मिलता है, कोई भी अल्सर धीरे धीरे जो फॉर्मेशन करता है उसको भी धीरे धीरे ठीक करता है और कोई भी अल्सर होने के जो चांसेस हैं उसको भी ये धीरे धीरे कम कर देता है। साथ ही साथ कोई भी लीवर डैमेज, इतने पिछले कई सालों में से जितने भी लीवर डैमेज कोई भी टॉक्सिन्स के कारण हो चुका है, उन सारे डैमेज को धीरे धीरे ठीक करने का काम भी करता है हमारा लीवर हेल्थ जूस। साथ ही साथ हमारे लीवर के बाहर जो कोशिकाएं होती है, जो हमारे लीवर को प्रोटेक्ट करता है, जो हमारे लीवर को रक्षा करता है, जो बाहरी टॉक्सिन्स के कारण, बाहरी प्रदूषण के कारण, बाहरी खान पीन के कारण जो कोशिकाएं मर चुका है, उसी जगह पे नए कोशिकाओं को बनने में मदद करता है और बाकी के हर कोशिकाओं को हेल्दी बनाने के मदद करता है हमारा ये लीवर हेल्थ जूस, ताकि कोशिकाओं के माध्यम से आपके लीवर को एक प्रॉपर प्रोटेक्टिव एक इंस्ट्रूमेंट मिले और इसका देखभाल भी हमारा ये प्रोडक्ट करता है।
इसके साथ साथ ये हमारे लीवर के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स है उसको हमारे शरीर से बाहर निकाल देता है। हमारे शरीर के अंदर मेटाबॉलिज्म को बहुत ज्यादा बूस्टअप करता है, एंजाइम सिक्रेशन को बढ़ाता है, जो हार्मोन हमारे खाने की जो हाजमा को और भी ज्यादा मदद करने मदद करते हैं, उसी हार्मोन को हम लोग एंजाइम बोलते हैं, और उसी हार्मोन का जो सिक्रेशन होता है उसको और भी ज्यादा बिल्डअप कर देता है, और उसके साथ साथ ओबेसिटी से भी आपको बचा के रखता है हमारा ये प्रोडक्ट। इसी के साथ साथ अगर बात करते हैं हमारे लीवर के बारे में, तो प्रॉपर अगर प्रमोशन अगर आपको चाहिए, अगर प्रॉपर लीवर का अगर देखभाल आपको चाहिए, तो इससे आपको कौन मदद कर सकता है? प्रॉपर लीवर को अगर आपको देखभाल करना है, इसके लिए आपको मदद कर सकता है सिर्फ हमारा एक प्रोडक्ट जिसका नाम है लीवर हेल्थ जूस। तो चलिए, इतना ज्यादा बेनिफिट जानने के बाद थोड़ा सा हम लोग जानते हैं कि इसको यूज करने का तरीका क्या है। आठ साल के बाद, आठ से दस साल के बाद आप किसी को भी इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने के लिए दे सकते हैं। सबसे पहले इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले शेक वेल बिफोर यूज, अच्छे से इसको शेक कर लीजिए। उसके बाद बड़ों के लिए पंद्रह से बीस एमएल पूरे दिन में दो बार कभी भी आप इसके इस्तेमाल कर सकते हैं। खाना खाने से पहले भी इस्तेमाल कर सकते हैं, खाना खाने के बाद भी इसके इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ों के लिए पंद्रह से बीस एमएल पूरे दिन में दो बार और बच्चों के लिए पांच से दस एमएल पूरे दिन में दो बार इसके इस्तेमाल करना है। Direction of use, shake well before use, अच्छे से इसको शेक कर लीजिए। बड़ों के लिए पंद्रह से बीस एमएल का इस्तेमाल करिए पूरे दिन में दो बार, और इसके साथ साथ पांच से दस एमएल बच्चों के लिए आप इस्तेमाल करिए पूरे दिन में दो बार। लंच के बाद आप इस्तेमाल कर लीजिए, रात को डिनर के बाद आप इस्तेमाल कर लीजिए, सुबह ब्रेकफास्ट करने के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बीच में आप कोई भी टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन हमेशा याद रखिए, कभी भी अगर आप लीवर हेल्थ जूस ले रहे हैं तो बीच में फर्स्ट डोज से लेके दूसरे डोज बीच में जो आपका गैप होना चाहिए वो मिनिमम छह से आठ घंटे का होना चाहिए। पहले डोज से दूसरे डोज तक आपके बीच में जो गैप होना चाहिए वो छह से आठ घंटा आपको होना चाहिए। और इसी लीवर हेल्थ जूस के साथ हम अपने पूरे लीवर को एक प्रॉपर सिस्टम दे सकते हैं। जो आज के डेट में हमारा लीवर ठीक से काम नहीं कर पा रहा है, उसको हम लोग ठीक से काम कराने में अगर हम लोग मदद कर सकते हैं। उसके साथ साथ जितने भी टॉक्सिन्स हमारे लीवर के अंदर आज के डेट में जमा हुआ है, जो टॉक्सिन्स हमारे खाने को हजम ठीक से करवा नहीं पा रहा है, जो टॉक्सिन्स नए नए बीमारी को जन्म दे रहा है हमारे शरीर के अंदर, उन सारे चीजों से आपको कोई अगर छुटकारा दे सकता है तो वो है हमारा लीवर हेल्थ जूस। और अगर प्रॉपर लीवर का हेल्थ को अगर आपको मेंटेन करना है तो सबसे पहले आपके घर में एक प्रोडक्ट तो जरूर होना चाहिए जिसका नाम है लीवर हेल्थ जूस। तो टीम, फिर से एक ही बात मैं बोलना चाहूंगा, अगर हम लोग लोगों के घर घर तक पहुंच के लीवर हेल्थ जूस को अगर लोगों के हाथ तक थमा देते हैं, जब लोग इसका इस्तेमाल करेंगे टीम, और इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने के बाद लोगों के अंदर जो परिवर्तन आएगा, जो चेंजेस लोग महसूस करेंगे, उसके बाद लोग आगे जाके इस प्रोडक्ट को और भी ज्यादा प्रमोशन करेंगे। और ये प्रोडक्ट जब घर घर तक पहुंच जाएगा तब हर घर से एक ही नारा निकलेगा, एक ही वर्ड हर किसी के मुंह पे होगा, जो है जय जय Keva, जय जय Keva और जय जय Keva। और उसी जय जय Keva जो वर्ड है पूरे भारतवर्ष से सुनने के लिए आज हम लोग रेडी हो जाते हैं, क्योंकि आज हम लोग ऐसे पढ़ लेते हैं कि ऐसे जो वैल्यूएबल प्रोडक्ट्स, ऐसे जो बेनिफिशियल प्रोडक्ट जो हैं, इसको अगर हम लोग घर घर तक पहुंचा देते हैं तो टीम आज सिर्फ हम लोग अपना बिजनेस नहीं बढ़ा सकते हैं, लोगों के स्वास्थ्य को और भी ज्यादा बेहतर बनाने भी हम लोग बहुत ज्यादा लोगों को मदद कर सकते हैं। और उसके लिए Keva Kaipo industries के पास इतने ज्यादा प्रोडक्ट्स हैं, इतने ज्यादा प्रोडक्ट्स हैं, जो जितने लोग आज यूज कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं को पता है कि आज हमारे पास कैसे मैजिकल प्रोडक्ट हमारे पास है। और इसी मैजिकल प्रोडक्ट को अगर आपको आगे चल के आपके पूरे शरीर को अगर आपको प्रॉपर तरीके से काम करवाना है, फुल एनर्जी के साथ हर ऑर्गन को अगर आपको सही से काम करवाना है, तो एक एक करके हम लोग प्रोडक्ट का जो ट्रेनिंग लेते हैं उसी इंफॉर्मेशन को लोगों तक पहुंचाइए। और यही चीजें जब हर लोग तक पहुंच जाएगा, जब हर लोग हमारे प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे, तब क्या होगा वो हमें भी पता है, वो आपको भी पता है, हम सबको पता है। और यही कह के मैं अपना सेशन को आज खत्म करता हूं। कोई भी फीडबैक अगर आप देना चाहते हैं, कोई भी सवाल आपको अगर कोई डाउट है, प्लीज आप लोग पूछ सकते हैं। ओके, सो, uh, अभी एक क्वेश्चन आया है, नंदू पासवान सर बिहार से आप हैं, और आपका जो क्वेश्चन है कितने दिनों तक लेना है। सर मैं अगर आपको बताता हूं, जैसे कि मैंने इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले बताया कि चीजें अगर आज के डेट में खराब है तो आगे चल के चीजें की जो सुधारने की जो सिस्टम है वो कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि चीजें आगे चल के और भी ज्यादा खराब हो, होने वाला है या फिर हो चुका है। ठीक है, तो अगर आपके शरीर को प्रॉपर तरीके से अगर आपको मेंटेन करना है तो आपको ये जो प्रोडक्ट है इसको आपको लगातार इस्तेमाल करना पड़ेगा। क्योंकि आज अगर किसी का एज अगर 40 साल है तो पिछले 40 साल से जितने भी टॉक्सिन्स उस व्यक्ति के अंदर जमा हुआ है, हम लोग इसका एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि वो जो टॉक्सिन्स है या फिर वो जो बीमारी है वो एक दो दिन में चला जाएगा। तो चीजों का इस्तेमाल, कोई प्रोडक्ट का इस्तेमाल लगातार हमें करना पड़ेगा, क्योंकि बाहर का जो सिचुएशन है वो काफी ज्यादा खराब हो चुका है, हम सबको पता है वो चीजें। और इसी क्षेत्र में अगर हमारे शरीर को अगर हमें प्रॉपर तरीके से काम करवाना है तो हमारा जो प्रोडक्ट है वो लगातार आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो प्रोडक्ट है ये आपके लीवर को सही से काम करने में मदद करेगा।
सो, अभी कितने दिनों तक लेना है इसका आंसर जो है मैं आपको बताऊँगा, लगातार इसके इस्तेमाल करते रहिए, क्योंकि बाहर अगर खाना आज के डेट में इतना खराब हो चुका है तो आगे चल के ये खाना और भी ज्यादा खराब होगा। आज अगर आपको 10 मिनट टाइम मिल रहा है दो समोसा खाने के लिए, आगे चल के आपको जितना आपका लेवल बढ़ता जाएगा दो मिनट का भी टाइम नहीं मिलेगा, तब आप दो समोसे भी खाने खा नहीं पाएँगे, एक कप चाय से भी आपको पेट भराना पड़ेगा। तो ये सिस्टम चलता रहेगा और इसी सिस्टम को चलते हुए अगर आपके शरीर को अगर आपको प्रॉपर मेंटेन करना है तो प्रोडक्ट का इस्तेमाल आपको लगातार करना पड़ेगा। उम्मीद करते हैं कि मैंने आपका आंसर दे दिया है। ठीक किरण, ओके जी, आपका कोई सवाल है? सर लिवर हेल्थ जूस का बहुत अच्छा रिजल्ट है और जिनको भी दिया सब लोग बोलते बहुत अच्छा है। Okay, thank you, thank you very much, thank you. ऐसे ही टेस्टिमोनियल्स आप अगर बनाते हैं और लोगों के पास अगर यही टेस्टिमोनियल्स के साथ अगर आप पहुँचते हैं तो इस प्रोडक्ट को लोगों को यूज कराने से दुनिया भर में कोई नहीं रोक सकता है। ओके, कब पिछले पांच साल से है, इसमें क्या क्या लेना है? ओके, तो सबसे पहले मैं बता दूं आपका जो कब्ज का जो समस्या है, कॉन्स्टिपेशन का जो समस्या है, अगर आप लीवर हेल्थ जूस का इस्तेमाल करते हैं और प्रॉपर तरीके से अगर आप डाइट, जो आपका खाने का जो सिस्टम है वो अगर आप मेंटेन करते हैं तो कब्ज से आपको बहुत जल्दी छुटकारा आपको सिर्फ यही प्रोडक्ट दे पाएगा। ठीक है, लेकिन रात को सोने से पहले थोड़ा सा आपको जो मसाला वाला जो सब्जी होता है उसको कम खाइए, थोड़ा सा आप कम पकाने वाला सब्जी खाइए, रात को रोटी का इस्तेमाल करिए, ना कि रात को आप चावल का इस्तेमाल करिए। रात को रोटी का इस्तेमाल करिए, बहुत ज्यादा से ज्यादा आप पानी पीजिए और इसी के चलते आप लीवर हेल्थ जूस का इस्तेमाल करिए, कॉन्स्टिपेशन से जो छुटकारा है वो आपको मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम आपको देना पड़ेगा। ओके, संतोष मेहरा सर आपका जो क्वेश्चन है कि इसके साथ और कोई प्रोडक्ट लेना है या सिर्फ लीवर हेल्थ जूस? देखिए लीवर के लिए अगर आपको प्रॉपर मेंटेन अगर कोई कर सकता है तो वो है लीवर हेल्थ जूस, लेकिन इसके साथ साथ हमारे शरीर में बाकी भी ऑर्गन्स होती हैं जिसके लिए हमारे पास अलग अलग प्रोडक्ट्स होती हैं, तो उसके बारे में जब हम लोग बात करेंगे तब जरूर मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि और क्या क्या प्रोडक्ट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अभी अगर हम लोग लीवर के बारे में बात कर रहे हैं तो लीवर के लिए जैसे लीवर हेल्थ जूस है ये आपके लीवर को प्रॉपर तरीके से मेंटेन करेगा। ठीक है, डायबिटीज के पेशेंट को दे सकते हैं क्या? हाँ, डायबिटीज पेशेंट को भी आप दे सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर उनका लेवल काफी ज्यादा है, अगर वो इंसुलिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्लीज आप एक बार उनके डॉक्टर्स को दिखा के उनको ये प्रोडक्ट दे सकते हैं। अदरवाइज इस प्रोडक्ट को जो नहीं लेने का जो सिस्टम होता है, प्रेग्नेंट वुमेन को आपको ये प्रोडक्ट नहीं देना है। सिर्फ आपको एक ही चीज ध्यान में रखना है कि प्रेग्नेंट वुमेन को आपको ये प्रोडक्ट नहीं देना है।
ओके संतोष मेहरा सर बहुत बहुत धन्यवाद Mukherjee sir, thank you very much sir, thank you very much. Okay Paschim Parmeshwar sir आपका भी शानदार, thank you, thank you sir, thank you very much. Team और किसी का कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है तो प्लीज आप लोग पूछ सकते हैं। Okay so team I think कोई सवाल नहीं है। और आज हमारे साथ uh, बहुत लोग जुड़ चुके थे, सौ से भी ज्यादा लोग हमारे साथ आज थे। और यही जो वीडियो है जो फेसबुक में ऑलरेडी लाइव है, तो इस वीडियो को आप आगे चल के फॉरवर्ड करिए, लोगों के पास लेके ये वीडियो जाइए और लोगों को सुनाइए कि ये जो प्रोडक्ट है, इस प्रोडक्ट का जो बेनिफिट्स है वो कितना ज्यादा है। और और भी कुछ क्वेश्चंस आ रहा है, जैसे किशोर सर का कोई क्वेश्चन है, एक सेकंड मैं देख लेता हूँ। डायबिटीज के पेशेंट को दे सकते हैं? जरूर दे सकते हैं सर, लेकिन डायबिटीज के कोई पेशेंट अगर आप दे रहे हैं तो एक तो लीवर हेल्थ जूस क्या करता है, डायबिटीज के कारण होने वाले जो भी मेडिसिन वो ले रहे हैं, उनसे उनके लीवर को जो साइड इफेक्ट्स पहुंच रहा है, उस साइड इफेक्ट्स को धीरे धीरे ठीक करने में मदद करता है हमारा ये लीवर हेल्थ जूस। लेकिन अगर वो इंसुलिन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम लोग क्या करेंगे, एक बार उनको डॉक्टर से सलाह लेंगे और उसके बाद उनको ये प्रोडक्ट जरूर दे सकते हैं। सो टीम, इस सेशन का लिंक भी आपके पास आ चुका है चैट बॉक्स में, और इसी लिंक को आप आगे चल के फॉरवर्ड करिए, बहुत ज्यादा लोगों तक ये मैसेज फैलाइए, नॉलेज आप इसको लेके जाइए ताकि लोग हमारे प्रोडक्ट के बारे में पहले जानकारी प्राप्त करें और उसके साथ साथ लोग हमारे प्रोडक्ट को इस्तेमाल करें और इसका बेनिफिट्स भी नेक्स्ट कोई भी सेशन में ऐसे भी कोई लोग आए हमारे पास जो इस प्रोडक्ट का बेनिफिट्स हमें बताएं कि ये प्रोडक्ट हमने एक महीने से यूज कर रहे हैं और इसका हमें ये ये बेनिफिट्स मिला है। सो टीम, आई थिंक किसी के पास कोई सवाल या फिर कोई डाउट नहीं है। सो, इसी के चलते आज मैं अपना सेशन खत्म करता हूं और आगे हम लोग और भी बेहतरीन सेशंस लेके आएंगे, नए नए प्रोडक्ट का सेशन हम लोग करेंगे और उससे हम लोग और भी ज्यादा जानकारी प्राप्त करेंगे, क्योंकि अगर हमें जानकारी, अगर हमारे पास, अगर नॉलेज हमारे पास अगर सही से पहुंच गया तो हमारे इस बिजनेस को हम लोग आगे लेके जाने के लिए कोई भी नहीं रोक सकता है। ये हम लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं। सो टीम, सबसे रिक्वेस्ट ये है कि नॉलेज सिर्फ आपके पास उसको बंद मत रखिए, नॉलेज को आप बाहर लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करते रहिए ताकि हर लोगों के पास नॉलेज पहुंचे। क्योंकि आज लोग अगर मेडिसिन का इस्तेमाल कर रहे हैं, लोग अगर प्रोडक्ट का इस्तेमाल, लोग अगर सप्लीमेंट्स का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो सिर्फ कमी एक ही जगह पे है क्योंकि लोगों के अंदर नॉलेज नहीं है।
इसी नॉलेज को आप लोगों तक पहुंचाइए। मेडिसिन के इस्तेमाल से साइड इफेक्ट्स होता है, सप्लीमेंट के इस्तेमाल से आपके शरीर को एक बेहतर कंडीशन मिलता है। ये नॉलेज लोगों के पास आज के डेट में नहीं है। इसी के कारण लोग क्या करते हैं, लोग दवाई दुकान की ओर दौड़ते हैं और दवाई की दुकानदार भी क्या करते हैं, डिस्काउंट पे डिस्काउंट लगाते हैं कि ताकि और भी ज्यादा लोग उनके दुकान से दवाई खरीदे। तो हमें जस्ट यही करना है, लोगों को दवाई दुकान से घुमा के लोगों को हमारे पास लेके आना है ताकि हम आपको सही से सलाह दें कि क्या सही है क्या गलत है। और यही सही गलत का इंफॉर्मेशन जब हम लोगों तक पहुंचा देंगे तो लोग दवाई का इस्तेमाल जो है वो बहुत कम कर देंगे। सो टीम, इसी के चलते मैं अपना सेशन खत्म करता हूं। लास्ट एक कोई सवाल है, धर्म प्रकाश सर आप दिल्ली से हैं। ओके सर, पानी से लेना है? नहीं, इसको आपको एज इट इज लेना है, कोई भी किसी के साथ आपको इसको मिलाने की जरूरत नहीं है। एज इट इज आपको 15 से 20 एमएल मेजर करना है, उसके बाद उसको एज इट इज आपको पी लेना है, पानी के साथ मिलाने की जरूरत नहीं है। Okay, so thank you very much team, मिलते हैं एक और भी बहुत बढ़िया सेशंस के साथ, एक और भी बहुत बढ़िया प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए thank you very much, happy Sunday to all of you, और अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए। Good night to all of you. फिर से मुलाकात होगी बहुत जल्दी। Thank you very much to all of you, thanks.